पालन करें, घरों में रहे। आपके शहर का सबसे ताजा अपडेट हम दिखाएंगे। आपके शहर में क्या चल रहा है, आधा दिन बीत जाने के बाद आपके शहर में क्या क्या घटनाएं घटी हैं। 12 बजे में 12 रिपोर्टर आपको घर बैठे आपके शहर की पूरी जानकारी देंगे। आपके शहर में कितने कोरोना के नए केस हैं, सब्जी मंडियों और बाजारों में लोगों की सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर कैसी भीड़ और कैसा वहां पर इन निर्देशों को दरकिनार किया जा रहा है, कौन आपके शहर का दुश्मन है, ये सभी आपको bharat samachar बताएगा।
सभी इलाकों में coronavirus पर अलर्ट का असर।
लोग घरों से न निकलें। हमारे
सड़कों पर निकल नहीं रहे हैं।
शहर को सैनिटाइज किया जा रहा है।
देखिए, सबसे पहले शुरुआत delhi की खबर से ही करेंगे, जहां पर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक हो रही है। राजनाथ सिंह के नेतृत्व में ये बैठक जारी है। केंद्र के कई मंत्री अफसर इस बैठक में मौजूद हैं। राजनाथ सिंह के नेतृत्व में ये बैठक शुरू हो चुकी है। केंद्र के कई मंत्री अफसर इस बैठक में देखिए शामिल हैं। तस्वीरें भी सामने आ चुकी हैं। कोरोना को लेकर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की जो बैठक है वो शुरू हो चुकी है। महामारी को लेकर आगे की रणनीति पर चर्चा। अवैस उस्मानी हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ सीधे। अवैस, देखिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की जो बैठक है ये महामारी यानी कि कोरोना महामारी को लेकर कहीं ना कहीं हो रही है। क्या कुछ आज इस बैठक में होने वाला है?
जी बिल्कुल, कोरोना को लेके केंद्र सरकार पहले से ही काफ़ी चुस्त और दुरुस्त है और आगे की रणनीति के ऊपर इस वक्त ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक जो है वो राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में हो रही है। उनके आवास पर गृह मंत्री भी मौजूद हैं और तमाम आला कैबिनेट के मंत्री जो हैं वो उस बैठक में मौजूद हैं। और क्योंकि 20 तारीख से प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि जिन इलाकों में कोई भी कोरोना का केस नहीं आया उन इलाकों में छूट दी जा सकती, तो उसको लेकर रणनीति जो है वो कौन कौन से इलाके होंगे, उनकी लिस्ट तैयार की जा रही है बाकायदा और किस तरह की छूट जो है वो दी जाएगी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर लेकर जो है वो बैठक चली।
जी
और देश में कोरोना को लेकर जिस तरह से हालात बने हुए हैं, चाहे वो अर्थव्यवस्था हो या फिर जिस तरह से कोरोना अब कंट्रोल किया जा रहा है, राज्य सरकार किस तरह से कोरोना को रोकने के लिए काम कर रही है और केंद्र सरकार किस तरह से काम कर रही है, इन तमाम पहलुओं के ऊपर जो है वो चर्चा हो रही। तो बहुत अहम बैठक, केंद्रीय मंत्रियों की बैठक जो है वो राजनाथ सिंह के आवास पर उनकी अध्यक्षता में चल रही है फिलहाल।
बिल्कुल अवैस, और देखिए बैठक हो रही, लेकिन ऐसे में हमने देखा कि 24 घंटे में 4 मौतें भी delhi में हो गई, आंकड़े भी वहां पर बढ़ गए delhi में। तो इसके बाद आखिरकार जो है lockdown, जो सीलिंग की वहां पर व्यवस्था की गई, क्या उसका कोई असर नहीं पड़ रहा?
जी बिल्कुल, अगर delhi में coronavirus के प्रकोप की बात करें तो पिछले 3-4 दिन से कोरोना के मामले में काफ़ी कमी आई है। जैसे जैसे delhi में सील किए जा रहे हैं इलाकों को, जहाँ भी 3 से ज़्यादा कोरोना के केस आ रहे हैं उन इलाकों को सील किया जा रहा है। अब तक 66 से ज़्यादा ऐसे इलाके हैं जिनको सील किया गया है। कल 62 मामले सामने आए थे और उस 4 मौतें भी हुई थी। अब तक 1500 से ज़्यादा मामले जो हैं वो delhi में आ चुके हैं, मगर 1080 मामले जो हैं वो सिर्फ मरकज़ से ही रिलेटेड हैं। तो फिलहाल मरकज़ से अब मामले आना बंद हो चुके हैं, मगर delhi में अब धीरे धीरे बहुत हद तक कहा जाए तो जिस तरह से राज्य सरकार ने कोशिशें की हैं, यहाँ पे इलाकों को सील किया है, हॉटस्पॉट घोषित किया है, तो अब थोड़ा कंट्रोल देखने में आ रहा है, क्योंकि अब सिर्फ 62 मामले कल आए, इससे पहले 17 मामले सामने आए थे।
जी हाँ।
तो फिलहाल अब कुछ लोगों को क्वारंटाइन भी किया गया है और अब जो मामले आ रहे हैं।
चलिए अवैस, आप वहां के हालातों पर नजर बनाकर रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए lucknow की खबर अगली, जहां पर कल जांच हुए 1062 सैंपल में से 98 पॉजिटिव पाए गए हैं। कल देखिए 1062 सैंपल की जांच हुई, 98 पॉजिटिव आए, जिसमें से uttar pradesh में अब कोरोना के 98 नए मामले सामने आ चुके हैं। संजय सिंह चौहान हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं इस खबर पर। संजय, देखिए 98 केसेस के साथ बढ़ोतरी हो गई है यूपी में। अगर इसके बाद हम देखें तो और चौकसी कैसी आप देख पा रहे हैं इस वक्त lucknow में और पूरे यूपी में?
बिल्कुल शिवांगी, मैं बताऊं आपको कि लगातार जो केसों की संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि 2 दिन पहले 104 की संख्या पेशेंट की ऑल ओवर यूपी थी, उसके बाद वो संख्या घटकर 102 हुई है। लेकिन संतोषजनक ये होगा कि आज जो रिपोर्ट मेडिकल कॉलेज ने जारी की है ऑल ओवर यूपी की, वो 98 जितनी भी रिपोर्ट्स वहां पर जांच के लिए आई थी उसमें 1066 जो केसेस थे उसमें 98 केस पॉजिटिव पाए गए हैं। और ऐसे में अगर 64 केसेस जो है वो केवल lucknow के हैं और उसमें सबसे बड़ी संख्या जो कैंट का इलाका है सदर मार्केट, वहां पर भी पाई जा रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि डालीगंज का एक केस के अलावा जो नए इलाके हैं वहां पर केसेस नहीं मिले हैं। केवल अभी तक जो 13 इलाके सील किए गए थे उन पर इजाफा नहीं हुआ है। संख्याएं थोड़ा सा जरूर बढ़ी है, लेकिन ये माना जा रहा है कि जो थर्ड स्टेज सदर का बताया जा रहा है वो हो सकती है, लेकिन उस पर काबू किया गया है।
बिल्कुल संजय, और हमने देखा जो 64 केसेस की बढ़ोतरी हुई, इनके अलावा हमने देखा कि डालीगंज भी एक ऐसा एरिया निकलकर सामने आया है lucknow का, जहां पर एक हॉस्पिटल में कर्मचारी संक्रमित हुआ और उसके बाद क्या कोई आंकड़ा बढ़ा, उसको लेकर कोई अपडेट आपके पास?
लगातार एहतियात बरते जा रहे हैं। डालीगंज एक इलाका जहां से एक डालीगंज हॉस्पिटल से एक पेशेंट मिला है, लेकिन अभी भी वहां पर वो कैसे पेशेंट पड़ा, उसकी क्या रास्ते थे और किस तरीके से पहुंचा, उन सारी चीजों की जो स्वास्थ्य विभाग की टीम है वो लगातार वहां पर सर्च कर रही है। जांच की जो टीमें है वो लगाई गई है कि अब ये एक केस डालीगंज से दूसरा न बढ़ पाए। हालांकि उसकी जो ट्रबलिंग है उसे पूरी तरीके से खोजा जा रहा है, लेकिन अभी एक ही केस है। संतोषजनक ये है कि अभी जो हालात है वो बेकाबू नहीं हो रहे हैं। सदर पर भी लगातार सर्चिंग चल रही है, वहां पर टीमें लगी हुई है लगातार।
चलिए संजय, आप नजर बना के रखिएगा हालातों पर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के साथ। और देखिए टीम 11 के साथ आज सीएम yogi adityanath ने मीटिंग की, निर्देश दिए, जरूरी निर्देश सीएम yogi adityanath की तरफ से दिए गए। श्रमिकों की समस्याओं का समाधान हो, सीएम yogi adityanath ने आज इस मीटिंग के बाद कहा है। निजी क्षेत्र की औद्योगिक जो इकाइयां हैं उन पर भी निर्देश दिए हैं सीएम yogi adityanath ने। और सीधे श्रमिकों की समस्याओं के निस्तारण की बात, कर्मचारी श्रमिकों के वेतन का भुगतान जरूर हो। पूर्व के आदेशों पर देखिए 512 करोड़ अभी तक भुगतान हो चुके हैं। 24 लाख श्रमिकों को 1000 की जो राशि है वो दी जा चुकी है। बचे हुए लोगों को भी जल्द राहत सामग्री दी जाए, ये भी कहा गया है। तो टीम 11 के साथ ही मीटिंग आज सीएम yogi adityanath की हुई और रोजाना देखिए मीटिंग होती है और इसमें जरूरी दिशा निर्देश हर रोज सीएम खुद देते हैं। और इस बार कहा है कि निजी क्षेत्र के जो औद्योगिक इकाइयां हैं उनको लेकर ध्यान रखा जाए, जो कर्मचारी श्रमिक काम करते हैं उनके वेतन का भुगतान हो। पूर्व के आदेश पर देखिए 512 करोड़ का भुगतान अभी तक फिलहाल हो चुका है। 24 लाख श्रमिकों को 1000 की राशि भी दी जा चुकी है। लेकिन इसी के साथ अब यह कह दिया गया कि जितने भी बचे हुए लोग अभी जो श्रमिक जो मजदूर हैं उनकी भी राशि जल्द ही उनको दी जाए, इसको सुनिश्चित करना होगा। अब अधिकारियों की इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है, श्रमिकों की समस्याओं का निस्तारण भी हो, इसको भी लेकर आज सीएम ने निर्देश दिए हैं। तो लगातार सीएम देखिए खुद हर एक पहलू पर नजर बनाकर रखे हुए हैं। अभिषेक पांडे हमारे सहयोगी जुड़ चुके इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। अभिषेक देखिए अभी तक 24 लाख लोग जिनके खाते में 1000 करोड़ रुपए, माफ कीजिएगा 1000 रुपए भेजे जा चुके हैं, अभी कितने लोग और बचे हैं जिनके खातों में पैसे डालने के लिए सीएम ने निर्देश दिए हैं?
देखिए, जो सरकारी योजनाओं में जो रजिस्टर्ड श्रमिक हैं, जिसमें विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना है, इसके अलावा श्रम विभाग में जो रजिस्टर्ड लेबर्स हैं तकरीबन 20 लाख की तादाद है उनकी, इन सभी को सरकार की तरफ से 1000 रुपए उनके खाते में मुख्यमंत्री ने डीबीटी के जरिए भेजा है और ये हर महीने अगले 3 महीने तक भेजा जाना है। तो सरकार की तरफ से कोशिश की जा रही है कि इस lockdown पीरियड में जहां पर काम ठप है, सारी योजनाओं पर इस समय ब्रेक लगा हुआ है, तो ऐसे में जो श्रमिक हैं, जो रजिस्टर्ड श्रमिक हैं, उनके खाते में पैसे पहुंचे। इसके अलावा एक बड़ा क्षेत्र है जो प्राइवेट सेक्टर है, निजी क्षेत्र है, जो इंडस्ट्रीज है, जो उद्योग है, वहां भी कामकाज ठप है, लेकिन वहां पे जो काम करने वाले श्रमिक हैं, मुख्यमंत्री ने ये पहले भी अपील की थी उन मालिकों से, उन उद्योगों के जो मालिक हैं कि ऐसे श्रमिकों का वेतन ना काटा जाए, उनका पूरा पैसा दिया जाए। तकरीबन 512 करोड़ रुपए उस मद में भी अब तक रिलीज सरकार के इंडस्ट्रीज की तरफ से, इंडस्ट्रियल विभाग की तरफ से कराया जा चुका है। और उसी चीज को आज मुख्यमंत्री ने रिव्यू किया है कि जो बाकी बचे हुए पैसे हैं ऐसे श्रमिकों के जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते।
बिल्कुल अभिषेक, और जल्दी इन तक पैसे पहुंचे इसके लिए सीएम ने कहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए। शामली की खबर, शामली में देखिए एक और कोरोना संक्रमण का केस सामने आया। मोहल्ला तैमूर शाह का रहने वाला ये युवक बताया गया है। एक और शामली में कोरोना संक्रमण का केस अभी तक सामने आ चुका है। जमाती के नजदीकी संपर्क में रहा था ये युवक, हॉटस्पॉट क्षेत्र का रहने वाला युवक। और जिले में कोरोना मरीजों की जो संख्या अब वो 17 हो चुकी है। शामली में जांच के लिए भेजी गई थी 99 रिपोर्ट, 64 रिपोर्ट आई है नेगेटिव और 34 रिपोर्ट अभी भी पेंडिंग है। रविंद्र सुलानिया हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। रविंद्र देखिए 64 रिपोर्ट नेगेटिव, लेकिन अभी भी इंतजार उन 34 रिपोर्ट का जिनके अभी बात निकलकर सामने आना बाकी है। कब तक ये 34 रिपोर्टें सामने आ जाएंगी जांच के बाद?
रविंद्र?
शिवांगी देखिए, बिल्कुल जिला अधिकारी जसजीत कौर का जो है कहना है कि पूर्व में सैंपल से भेजे गए थे और ये अभी तक पेंडिंग थे, लेकिन रात जब रिपोर्ट आई थी तो उस दौरान जो है एक पॉजिटिव रिपोर्ट आई। बाकी जो पेंडिंग सैंपल है वो जल्द ही 1-2 दिन में, क्योंकि जो लैब है उन लैबों में अभी तक स्टॉक जो है काफी हो चुका है, सैंपल नहीं लिए जा रहे, इस तरह की खबरें जो है आ रही है। लेकिन इसी बीच जो है जो शामली के पेंडिंग सैंपल है, माना जा रहा है कि 2 दिन भीतर इनकी भी रिपोर्ट आ जाएगी। लेकिन जिस तरीके से लगातार आंकड़े।
बिल्कुल रविंद्र, हम आपकी बात क्लियर नहीं समझ पाए, लेकिन इतना समझ में आ गया कि 2 दिन और लगेंगे इन रिपोर्ट्स को सामने आने के बाद। ghaziabad में देखिए एक और कोरोना का जो केस है वो सामने आ चुका है। महिला में कोरोना संक्रमण की यहां पर पुष्टि हुई है। ghaziabad में एक और केस सामने आता हुआ, महिला में कोरोना संक्रमण की पुष्टि। 16 अप्रैल को बच्चे को दिया था इस महिला ने जन्म और उसके बाद महिला में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। निजी लैब की जांच में कोरोना की पुष्टि पाई गई है। 16 अप्रैल को महिला ने एक बच्चे को भी जन्म दिया था। महिला बच्चा आइसोलेशन वार्ड में फिलहाल अभी देखिए शिफ्ट है। कैला भट्टा इलाके की रहने वाली ये महिला बताई गई है जिसमें संक्रमण पाया गया है कोरोना का। सीएमओ ने कोरोना संक्रमण की खुद पुष्टि की ghaziabad में। इसी के साथ अब देखिए एक और जो संक्रमित मरीज है वो बढ़ चुका है। एक महिला यहां पर कोरोना संक्रमित पाई गई है और इसी के साथ साथ उसके बच्चे को जो 16 अप्रैल को जिसने जन्म दिया था वो आइसोलेशन में, खुद आइसोलेशन में है। लोकेश हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। लोकेश देखिए, महिला और उसका बच्चा अभी आइसोलेशन में शिफ्ट किए गए हैं। महिला संक्रमित है, लेकिन अगर बच्चे की बात करें तो बच्चा क्या खतरे से बाहर है?
देखिए, इस बात की भी पुष्टि नहीं हुई है शिवांगी, क्योंकि इसके भी ब्लड सैंपल्स के रिपोर्ट लिए जा रहे हैं और जो महिला है, महिला के जो है उस प्राइवेट नर्सिंग होम में वो 15 तारीख को एडमिट हुई थी, जहां सिजेरियन प्रोसेस से इस बच्चे को जन्म दिया गया था और इसके जो टेस्ट लिए गए थे उसमें कल देर रात इस बात की पुष्टि हुई है कि उसको कोरोना पॉजिटिव है।
हाँ जी। हम्म
अब ऐसे में स्वास्थ्य विभाग ने उसको आइसोलेशन में शिफ्ट किया है क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी है अभी, उसको माँ का भी दूध की आवश्यकता होगी, लिहाजा उसे उचित दूरी के साथ रखा जाएगा, जैसा कि सीएमओ ने ये बात बताई है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन सबसे अहम बात है कि जो कैला भट्टा इलाका है ये काफी डेंसली पॉपुलेटेड इलाका है और इस महिला के कॉन्टेक्ट लिस्ट में और कौन कौन लोग हैं ये जांच का सबसे बड़ा विषय है, क्योंकि हो सकता है कि कई और लोग इसमें कोरोना पॉजिटिव हों, इसलिए स्वास्थ्य विभाग वहां पर जाकर इनकी कॉन्टेक्ट लिस्ट की तलाश कर रहा है।
जी जी
जो प्राइवेट नर्सिंग होम जहाँ ये एडमिट थी वहां के डॉक्टर्स की भी जो नर्सिंग स्टाफ है वहां भी उनके भी सैंपल्स की जांच होंगे।
हाँ
तो एक वृहद जो जांच है वो इस पूरे प्रकरण में होगी और इसके साथ ही कुल टैली जो है वो 30 की पहुंच चुकी है ghaziabad में कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स की। हालांकि 7 पेशेंट ठीक होकर घर भी जा चुके हैं, लेकिन अभी ये बड़ा जिस तरीके से रोज नए मामले आ रहे हैं वो वाकई स्वास्थ्य विभाग के लिए चिंता का विषय है।
जी बिल्कुल लोकेश, और देखिए आपने जैसा कहा कि 7 लोग स्वस्थ होकर वापस जा चुके हैं, वहां के हालात पर आप लगातार नजर बनाकर बैठे हैं। लेकिन लोकेश अगर हम जानें इन 30 में से ये वही 7 थे जो ठीक होकर घर गए हैं या फिर 30 के अलावा अन्य 7 ठीक हुए?
देखिए, 30 में ही ये इंक्लूडेड हैं। कुल अभी अगर अभी आंकड़ों की बात की जाए तो 23 लोग ऐसे हैं जो कि जिनका इलाज चल रहा है।
हाँ।
इनमें से 2 लोग delhi के साकेत मैक्स हॉस्पिटल में हैं, क्योंकि वो मैक्स हॉस्पिटल के ही डॉक्टर्स हैं, तो उन लोगों को वहां एडमिट कराया गया है।
जी।
यानी अगर कुल मिला के कहा जाए तो अंडर कंसिडरेशन, अंडर आइसोलेशन जो यहाँ पर इलाज चल रहा है वो 21 लोगों का चल रहा है जो कि कोरोना पॉजिटिव हैं। और ऐसे 80,000 से ज्यादा लोग जो है वो होम क्वारंटाइन कराए गए हैं, क्योंकि वो कॉन्टेक्ट लिस्ट में उनकी ट्रैवल हिस्ट्री और उनके ट्रैवल हिस्ट्री के साथ कॉन्टेक्ट लिस्ट में आए लोग हैं। तो एक बड़ी संख्या है जो कि स्वास्थ्य विभाग।
चलिए लोकेश, आप लगातार वहां पर नजर बना के रखिए कैसे वहां के हालात है, लगातार आपसे अपडेट लेंगे। झांसी की खबर बता दें आपको, अब झांसी के कस्बा समथर में एसआई पर सफाई कर्मियों ने यहां पर हमला कर दिया। सफाई कर्मियों ने एसआई की जमकर यहां पर पिटाई कर दी। नगरपालिका के सफाई कर्मियों ने रोड पर ट्रैक्टर ट्रॉली लगाकर रोड जाम करते हुए एसआई को हटाने की भी मांग की। और देखिए तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, जहां हमारे सहयोगी भी जुड़ चुके हैं। एसएस आखिरकार ये सफाई कर्मियों ने एसआई की पिटाई क्यों की और अब इसको हटाने की मांग क्यों कर रहे हैं, वजह क्या रही इस पूरे विवाद की?
देखिए, मैं आपको बता दूं, झांसी के समथर थाना क्षेत्र का मामला है।
हाँ
यहाँ सफाई कर्मी थे, यहाँ से अपना काम कर रहे थे।
जी।
जैसे एसआई आया उसने डंडा मार दिया सफाई कर्मी के।
हम्म
सारे सफाई कर्मी इकट्ठा हो गए और एसआई की जमकर पिटाई की और उनके साथ जो पुलिसकर्मी थे उनकी भी जमकर पिटाई की। सभी को यहाँ के अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन मौके पर यहाँ पे पुलिस अधिकारी यहाँ पहुंचे हैं।
हम्म
मामले को सलटाने की बात चल रही है और दोनों लोगों में समझौते की बात चल रही है।
हम्म
जी
बिल्कुल, देखिए ऐसा झा समझौते की बात लगातार वहां पर की जा रही है, लेकिन अभी तक हम देखें तो पुलिस का क्या रुख रहा है इस पूरे मामले में? सफाई कर्मी तो अपनी नाराजगी दिखा रहे हैं, उनका क्या कहना अभी तक निकलकर सामने आया?
देखिए, पुलिस की बात करें तो समथर की जनता ये जो एसआई है उससे परेशान थी। आए दिन किसी को पिटाई करता रहता था हर रोज की तरह।
हाँ।
जैसे सफाई कर्मी अपनी सफाई के लिए जैसे सफाई निकले थे तो जिस तरीके से उन्होंने सफाई कर रहे थे, रास्ते में वो एसआई आया, उसे डंडे से मारना पीटना चालू कर दिया।
हम्म हम्म
तभी सारे इकट्ठे वहां के सफाई कर्मी इकट्ठे होकर जमकर पीटा। लेकिन पुलिस की बात करें तो पुलिस के सिर्फ समझौता करने में लगी हुई है।
हम्म हम्म
पुलिस का कहना है कि गलती हमारे एसआई की भी है और आपकी भी है, तो दोनों लोग समझौते की बात चल रही है।
हाँ, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया एसएस झा इन तमाम जानकारियों के लिए आपका।
जी।
अगली खबर देखिए meerut की, कोरोना के संदिग्ध मरीज की मौत हुई है meerut में। जांच रिपोर्ट आने से पहले ही कोरोना के संदिग्ध मरीज की मौत हो गई। यहां पर वेंटिलेटर पर संदिग्ध मरीज की मौत, प्रोटोकॉल के साथ होगा अब अंतिम संस्कार। meerut मेडिकल कॉलेज में भर्ती था ये मरीज, वेंटिलेटर पर संदिग्ध मरीज की मौत। हालांकि जो प्रोटोकॉल है उसी प्रोटोकॉल के साथ ही यहां पर अब इसका अंतिम संस्कार किया जाएगा। कोरोना संदिग्ध बताया जा रहा है ये शख्स जिसकी मौत हुई है। नरेंद्र, देखिए एक कोरोना संदिग्ध की मौत हो गई है meerut में, दो मौतें पहले ही हो चुकी हैं। संदिग्ध की रिपोर्ट कब तक आएगी, क्योंकि अभी तक तो वो सामने ही नहीं आई है।
देखिए, इस जो संदिग्ध है ये यहीं शहर का ही रहने वाला है, जागृति विहार इलाके का, और इसको कल सुबह भर्ती कराया गया था।
हाँ।
शाम को इसकी हालत और ज़्यादा बिगड़ी, इसको वेंटिलेटर पर लिया गया, लेकिन रात में इसकी मृत्यु हो गई।
हम्म हम्म हम्म
और जो मृत्यु के बाद इसका जो अंतिम संस्कार है वो पूरे कोरोना संक्रमण का जो प्रोटोकॉल है उसके हिसाब से किया गया है।
हम्म
जो मेडिकल टीम है वो ये मानकर चल रही है कि ये संदिग्ध हो सकता है, तो इसकी जो रिपोर्ट है वो कल ही भेजी गई थी और आज शाम तक उसकी रिपोर्ट भी आएगी। तो फिलहाल जितने प्रिकॉशन है वो सब लिए गए हैं मेडिकल टीम के द्वारा और अंतिम संस्कार भी शिवांगी करा दिया गया है।
हम्म जी।
फिलहाल इंतजार है उस रिपोर्ट का। उसके बाद जितने भी परिवार के लोग हैं, अगर रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो उसके बाद जितने परिवार के लोग और जो सराउंडिंग लोग हैं उन सबको क्वारंटाइन किया जाएगा।
बिल्कुल नरेंद्र, देखिए रिपोर्ट आने का इंतजार है, शाम तक आ जाएगी। लेकिन नरेंद्र ये बताइए, ये अगर हम देखें, अगर ये पॉजिटिव आ जाती तो ये तीसरी मौत होगी कोरोना के कारण। अगर हम देखें meerut की बात करें तो इसके बाद अब प्रशासन की क्या जिम्मेदारी बन रही है, प्रशासन कैसे यहां पर और सतर्क रह पा रहा है? रिपोर्ट्स ऐसे देर में आती रहेंगी तो इलाज कैसे संभव हो पाएगा?
बिल्कुल आपने ठीक कहा कि अगर इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो ये meerut में कोरोना के संक्रमण से तीसरी मौत होगी। लेकिन यहाँ जो मेडिकल कॉलेज में माइक्रोबायोलॉजी लैब को कोरोना लैब बनाया गया है, वहाँ जो स्टाफ है वो बेहद कम है और वो स्टाफ 18 से 20 घंटे काम
जी जी। तो देखिए कुछ तकनीकी खामियों की वजह से जो नरेंद्र हैं उनका संपर्क हमसे टूट चुका है, लेकिन फिलहाल देखिए meerut में ये संदिग्ध व्यक्ति बताया जा रहा है कोरोना का, जिसकी मौत हो गई है। हालांकि जांच रिपोर्ट जैसा कि हमारे सहयोगी ने कहा कि वो शाम तक आएगी।
वो पेशेंट सुबह दिन में 1:30 बजे करीब भर्ती हुए थे। उसमें जो है उनको सांस लेने में तकलीफ थी और फीवर था और खांसी आ रही थी, तो वो भर्ती हुए थे और थोड़ा सा लो थे, वो लो थे, तो उनको हम लोगों ने करीब 5 बजे 5:30 बजे के आसपास वेंटिलेटर पर डाला था और रात में 1:30 बजे उनकी एक्सपायर हो गए।
इनको वो देखिए 8-10 दिन से खांसी थी, बुखार था और सांस फूल रही थी। जब ये आए थे तो हमने तत्काल इनको एडमिट किया। उस समय इनका ऑक्सीजन सैचुरेशन काफ़ी कम था, 85% था विदाउट ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन लेने के बाद भी ये करीब 92 के आसपास पहुंच गया था।
वही देखिए आगरा के भी हाल जान लेते हैं, वहां पर कैसे कोरोना के केसेस बढ़े हैं। आगरा में कोरोना के 24 नए मामले सामने आए और इसी के साथ कोरोना पॉजिटिव मरीजों की जो संख्या वो यहां पर 196 के पास पहुंच चुकी है, यानी कि कोरोना पॉजिटिव की संख्या आगरा में अब बढ़ चुकी है। आगरा में 150 लोगों का देखिए यहां पर अगर हम देखें तो कोरोना टेस्ट कराया गया है, पूल सैंपलिंग के जरिए इनका टेस्ट हुआ और अब तक 3610 लोगों के टेस्ट हो चुके हैं। आज ही 281 लोगों का कोरोना टेस्ट हुआ है।
आगरा में कोरोना से 5 की अभी तक मौत भी हो चुकी है। आगरा जिलाधिकारी ने खुद इन आंकड़ों की पुष्टि की है और जिस तरह से टेस्टिंग हुई है उसके बारे में भी बताया है। आगरा में 24 नए मामले सामने आ चुके हैं और इसी के साथ जो आंकड़े हैं वो बढ़कर 196 के पास पहुंच चुके हैं। आगरा में 150 लोगों का हुआ टेस्ट, अब तक 3610 लोगों का टेस्ट हो चुका है। और आज की ही अगर हम बात करें तो यहां पर 281 लोगों के कोरोना टेस्ट कराए जा चुके हैं। हालांकि यहां पर 5 मौतें भी हुई, वो बेहद दुखद खबर। और सबसे एपिक सेंटर यहां पर पारस हॉस्पिटल जो है वो बनकर उभरा है। कपिल हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं आगरा से सीधे। कपिल का रुख करेंगे। कपिल, जो आंकड़े आगरा के हम देख रहे हैं वो बहुत ही तेज गति के साथ आगे बढ़े हैं। 196 के पास ये आंकड़े पहुंच चुके हैं। ये जो 24 नए मामले दिखे कपिल, ये कहां से पाए गए ये संक्रमित लोग?
जी शिवांगी, अगर बात ऐसे सेंटर है जो जिला प्रशासन के बड़ी चुनौती बने हुए हैं, जिसमें अगर बात की जाए तो doctor Komal Mittal nursing home, Paras hospital, Fatehpur Sikri और जमातियों का जो ग्रुप है, ये सबसे ज्यादा जिला प्रशासन के लिए चुनौतियों भरे बने हुए हैं।
बिल्कुल कपिल, यानी कि देखिए कुछ लापरवाही उजागर हुई है उन जमातियों की जिसकी वजह से ये आंकड़े बढ़े हैं। लेकिन अभी की अगर हम स्थिति देखें तो इन आंकड़ों के बढ़ने के बाद प्रशासन कैसे वहां रोकथाम कर रहा है? आंकड़े तेज गति के साथ सामने आ रहे हैं, इनको रोकने के लिए कोशिश क्या, प्रणाली क्या, वहां पर व्यवस्था क्या है?
शिवांगी, जिस तरीके से जिला प्रशासन योजना बना रहा है वो महज कागजों पर नजर आ रही है, धरातल से दूर है। लेकिन जो जिला प्रशासन को जिस तरीके से कवायदें शुरू करनी चाहिए वो नहीं नजर आ रही है। lockdown का पूर्ण रूप से पालन नहीं हो पा रहा है। यही कारण है कि कोरोना पॉजिटिव संख्या लगातार बढ़ती चली जा रही है। 196 जिले के अंदर कोरोना पॉजिटिव संख्या पहुंच चुकी है, तो वहीं अब तक 5 लोगों की मौत हो चुकी है।
बिल्कुल, और देखिए रफ्तार के साथ 196 के पास से आंकड़े पहुंचे हैं कपिल, लेकिन हम देखिए वहां के जो हॉटस्पॉट्स एरिया है वहां की निगरानी अगर हम देखें तो वहां पर निगरानी कैसी है? सीलिंग के बाद क्या वहां से कोई केस सामने आया?
कहते थे, लेकिन उसके बाद वो
कपिल, आपकी आवाज क्लियर हम तक नहीं पहुंच पा रही है, लेकिन देखिए आंकड़े तेज के साथ आगरा में बढ़े हैं। अगली खबर देखिए noida की है। पिछले 24 घंटे में राहत भरी खबर ये noida से आती हुई, 24 घंटे में नहीं मिला कोई कोरोना मरीज, ये राहत की खबर इसी बीच देखिए आती हुई noida से। पिछले 24 घंटे में एक भी मरीज नहीं पाया गया है noida में। 24 घंटे में ये राहत की खबर आती हुई 46 सैंपल की जांच रिपोर्ट यहां पर नेगेटिव आई है और इसी के साथ यहां पर 595 लोग अब तक क्वारंटाइन किए जा चुके हैं। noida में कोरोना मरीजों का जो आंकड़ा वो यहां पर 92 हो चुका है noida में। लेकिन यह अच्छी खबर वहां से आ रही है कि 24 घंटे में एक भी वहां पर कोरोना संक्रमित नहीं पाया गया और 24 घंटे बाद ये राहत भरी खबर noida से आती हुई 46 सैंपल की यहां पर जांच रिपोर्ट जब सामने आई तो वो सारी की सारी 46 रिपोर्टें नेगेटिव पाई गई हैं। 595 लोग अब तक यहां पर क्वारंटाइन किए जा चुके हैं। जो आंकड़ा noida में संक्रमितों का वो यहां पर 92 है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि वहां पर 24 घंटे में एक भी केस नहीं मिला और अगर ऐसे ही हर जगह आंकड़े आते रहेंगे, राहत भरी खबरें आएंगी, तो यकीनन भारत जल्द ही इस महामारी पर काबू पा लेगा और ये आंकड़े वहीं थम जाएंगे। ये राहत भरी खबर noida से आती हुई, जहां पर अब noida वासियों के भी दिल में कहीं ना कहीं खुशी जरूर होगी, क्योंकि 24 घंटे जो बीते हैं पिछले वो राहत भरे रहे हैं और इन 24 घंटों में जो ऑब्जर्वेशन किया गया उसमें कोई भी संक्रमित नहीं पाया गया। दानिश हमारे सहयोगी जुड़े हैं। दानिश, यकीनन ये अच्छी खबर है कि 24 घंटे में एक भी केस नहीं, ऐसी क्या तकनीकी क्या व्यवस्था वहां पर हुई कि कामयाबी मिली?
हाँ देखिए, ये बात सही है, वाकई ये राहत की खबर है। noida में लगातार तो एक बार 16 मरीज आए, उसके बाद 12 मरीज आए, लेकिन अब जो 24 घंटे से तो अधिक समय गुजर चुका है तो एक भी सामने नहीं आया है। 40 जो सैंपल की रिपोर्ट आई है वो सारी की सारी निगेटिव है। हालांकि अभी बहुत से ऐसे
दानिश, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। इस बुलेटिन में फिलहाल बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए bharat samachar के साथ।
मुद्दा एक, बहस एक, नतीजा क्या होगा? कोरोना से तो बचेंगे, पर तरीका क्या होगा? अड़ी का मंच कोरोना पर जबरदस्त।